प्रदूषण का और एक महत्वपूर्ण परिणाम यानी हरित गृह परिणाम। पृथ्वी पर मौजूद carbon dioxide, methane, nitrogen dioxide और ओजोन, यह वायु पृथ्वी पर एकाध गुदड़ी जैसा काम करता है। सूरज से मिलने वाली उष्णता को तथा तापमात्रा पकड़ रखने का काम ये वायु करते हैं और रात में यह तापमात्रा उत्सर्जित होकर आसमान की ओर भिजवाई जाती है। वातावरण में होने वाली हरित गृह वायु इस तापमात्रा को चूस लेती है और वापस पृथ्वी की ओर भेज देती है। इस कारण से पृथ्वी का वातावरण रात में गर्म रहता है। इसे हरितगृह परिणाम कहते हैं। हरितगृह वायु की वातावरण का प्रमाण संतुलन रखने में पृथ्वी पर के जीवों को मदद होती है, लेकिन प्रमाण बढ़ने के कारण वैश्विक तापमात्रा बढ़ने का परिणाम महसूस होता है। वाहनों से बाहर आने वाला धुआँ और कारखानों से बाहर आने वाला धुआँ, ईंधन का ज्वलन आदि कारणों से हरित गृह वायु का प्रमाण बढ़ा है और तापमात्रा चूसने का प्रमाण भी बढ़ा है। इसी कारण से हरित गृह परिणाम महसूस हो रहा है। हरित गृह वायुओं के निर्माण में चीन, उत्तर अमेरिका के साथ भारत का तीसरा नंबर लगता है। आम्ल वर्षा यह प्रदूषण के कारण होने वाला एक बुरा असर है। कोयला, लकड़ी, खनिज तेल आदि पदार्थों के ज्वलन से सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड पानी में छोड़ जाते हैं। वे बारिश के पानी में घुल जाते हैं और उससे सल्फ्यूरिक आम्ल तैयार होता है। बारिश की बूंदें अथवा हिमकणों में घुलकर जो बारिश होती है उसे आम्ल वर्षा कहते हैं। बारिश का पानी शुद्ध ही होता है। इस बारिश के पानी में कुछ प्रमाण में घन भारित आयन और ऋण भारित आयन होते हैं। बारिश के शुद्ध पानी का पीएच अथवा सामू सात रहता है, लेकिन बारिश के पानी का सामू पांच दशमलव छह इतना रहता है। यदि यह सामू पांच दशमलव छह से कम होता है तब उस पानी को आम्ल वर्षा कहते हैं। मानवीय शरीर पर भी इसका असर होता है। इससे फेफड़े की बीमारी, सांस की बीमारी, हृदय और रुधिर वाहिनी की बीमारी आदि का समावेश होता है। आम्ल वर्षा जिस विभाग में होती है वहां के सूक्ष्म जीव, प्राणी, वनस्पति, नदी तथा नाले में रहने वाले मछलियों पर विपरीत परिणाम होता है। एकाध फसल तथा वनस्पति पर भी जब आम्ल वर्षा होती है तब पेड़ों के पत्तों पर दाग दिखाई देना, पत्ते जल जाना, पत्ते टेढ़े मेढ़े हो जाना आदि लक्षण दिखाई देते हैं। अनुसंधान से पता चलता है कि ओक वृक्ष पर गेरुआ रोग का प्रमाण बारिश में होने वाले रोगों से 14 प्रतिशत कम हुआ है। आम्ल वर्षा प्रथमतः 1872 में स्वीडन में पहचानी गई और 1950 में उत्तर अमेरिका में, इसलिए इस पर अनुसंधान किया गया। मिशेल पर्वत नॉर्थ कैरोलिना में मिसिसिपी नदी के पूर्वी हिस्से में बसा है। यह पर्वत स्प्रूस और फर नामक पेड़ों से भरा है। इन वृक्षों की अनेक जातियाँ यहाँ मौजूद हैं। 1980 में वैज्ञानिकों ने हवा प्रदूषण और आम्ल वर्षा पर मिशेल पर्वत के परिसंस्थान में अनुसंधान की शुरुआत की। कई वर्षों के संशोधन और निष्कर्ष से 1988 में ऐसा निर्णय हुआ कि ओहियो और टेनेसी की घाटी से औद्योगिक प्रदूषण इस पर्वत की ओर प्रवास कर रहा था और रेंगने वाले प्रदूषक निर्माण कर रहे थे। इस कारण आम्ल वर्षा का निर्माण हो रहा था। आज भी इसका परिणाम तथा असर इन वृक्षों पर होता रहा है। ठीक उसी तरह से कम ऊंचाई पर ओजोन और आम्लयुक्त आर्द्रता आल्पेशियन पर्वतों पर तथा पहाड़ों पर असर करते हैं, ये दिखाई देता है। आम्ल वर्षा का परिणाम वनस्पति और प्राणियों के साथ इमारतें, ऐतिहासिक वास्तु, पुल, धातु की मूर्तियाँ तार के घेरे पर होता दिखाई पड़ता है। आम्ल वर्षा के कारण अप्रत्यक्ष रीति से कैडमियम और मर्क्यूरी जैसे वजनदार धातु वनस्पति में चूसी जाती है और अन्न श्रृंखला में घुल जाती है। जलाशय का और जलवाहिनियों का पानी आम्लयुक्त होने के कारण जलवाहिनियों के विशिष्ट धातुओं के और प्लास्टिक के पेयजल में निक्षालन होके स्वास्थ्य की गंभीर समस्याएँ पैदा होती है। हवा प्रदूषण यह अत्यंत धोखादायक है। इस पर प्रतिबंधात्मक उपाय निकालना अत्यंत आवश्यक है। इसके लिए कारखानों से बाहर आने वाला धुआँ तथा वाहनों से बाहर आने वाला धुआँ इस पर नियंत्रण लाना चाहिए। कारखानों से बाहर आने वाले धुएँ में दूषित कण रहते हैं। हवा प्रदूषण नियंत्रण करने वाली यंत्रणा का उपयोजन बंधनकारक होना चाहिए। वाहनों को विशिष्ट काल के बाद ठीक से जांचना बंधनकारक होना चाहिए। बदबू फैलाने वाला कचरा नष्ट करना आवश्यक है। कचरे का वर्गीकरण करके पुनर्उपयोजन करना उचित होता है। आणविक परीक्षण, रासायनिक अस्त्र इनके उपयोजन पर नियंत्रण और सीएफसी के निर्मित पर बंधन लाना ऐसी योजनाएँ आवश्यक है। 2015 में भारत सरकार ने आईआईटी कानपुर की मदद से राष्ट्रीय स्तर पर हवा गुणात्मकता निर्देशांक का मापन शुरू किया था। भारत ने राष्ट्रीय शुद्ध हवा उपक्रम शुरू किया है। इस उपाय से इस 2024 तक प्रदूषण 20 से 30 प्रतिशत कम होगा। हवा के गुणात्मकता का निर्देशांक निश्चित करने के लिए हवा के sulphuric oxide, carbon monoxide, nitrogen dioxide, ozone आदि गैसों का प्रमाण प्रतिदिन नापा जा रहा है। इसी वजह से दोस्तों हमारे शरीर में अधिक आवागमन होने वाले चौराहों पर हवा के गुणात्मकता के निर्देशांक दर्शाने वाले फलक लगे होते हैं। इसका अध्ययन कीजिए। प्रदूषण का और एक महत्वपूर्ण परिणाम यानी हरित गृह परिणाम।
पृथ्वी पर मौजूद carbon dioxide, methane, nitrogen dioxide और ओजोन, यह वायु पृथ्वी पर एकाध गुदड़ी जैसा काम करता है। बारिश की बूंदें अथवा हिमकणों में घुलकर जो बारिश होती है, उसे आम्ल वर्षा कहते हैं।